हेलो, हाय, मैं Manuj Sharma अपने पहले व्लॉग में आप सभी का स्वागत करता हूँ। सबको राम राम। कैसे हो आप सभी? भगवान से भी यही दुआ करते हैं कि आप सभी सही रहें। पिछले कुछ दिनों से हिमाचल में काफ़ी बारिश हो रही है, जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है, काफ़ी लोगों के घरों का नुकसान हुआ है, ज़मीनों का नुकसान हुआ है, फसलों का नुकसान हुआ है, जान माल का भी काफ़ी नुकसान हुआ है। तो उसके पीछे कारण जो भी होगा वो सब भगवान जानता है, उस बारे में हम कुछ नहीं ना बोल सकते हैं ना कर सकते, लेकिन उनकी मदद कर सकते हैं। आगे के लिए हम एक सीख ले सकते हैं कि उस चीज़ को दोबारा ना हो, उससे कैसे बचा जा सके। बोलने को तो काफ़ी कुछ है, काफ़ी सारी चीज़ें बोलने को है। नेता भी हमारे यही कहेंगे, मंत्री भी यही कहेंगे, संतरी भी यही कहेंगे, लेकिन एक्चुअल में जो ग्राउंड में है वो देखना है कि वो कैसे होता है, क्या होता है। नदी नालों को हमें बचा के रखना है, नंबर एक। नंबर दो, जिस तरीके से आज के समय में एक होड़ लगी है कि मकान बनाना है, उस चीज़ को कम करना है, मंजिलें कम रखनी है। चलो वो टेक्निकल चीज़ें हैं, उस बारे में हम कुछ नहीं बोल सकते, लेकिन एक मजाक की बात मैं आपको करूंगा। पहले आप ये कुछ एक वीडियो देख देख लेना और उसके बाद मुझे बताना कि आप क्या सोचते हैं कि इसमें कितना नुकसान हुआ है।
अभी जो आपने ये वीडियो देखी है, ये हिमाचल में एक जगह आती है सोलन। सोलन के पास ये शामती की कुछ एक फुटेज है जो मैंने आपको दिखाई है। अब ये देखिए इसमें नुकसान कितना होगा। एक घर को बनाने के लिए आदमी को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितनी मेहनत से वो उसका घर तैयार होता है। न जाने कितना टाइम लगाया होगा उसने, कैसे कैसे वो पैसे को उसने इकट्ठा किया होगा और किस प्रकार से उसने वो घर बनाया होगा। बारिश ने उस घर को तबाह कर दिया है। लगभग 40 से 50 बिल्डिंगें ऐसी है जिनको खत्म कर दिया गया। उसके बाद सरकार मरहम लगा रही है। एक वीडियो में आपको और दिखाऊँगा, बात उसके बाद पूरी करेंगे, क्योंकि ये आपके लिए देखना ज़रूरी है कि मैं किस विषय पे आपके बीच में आया हूँ, किस लिए आपके बीच में आया हूँ। ये मेरा व्लॉग है, एक छोटा सा एक प्रयास है सामाजिक मुद्दों को लेकर साथ चलना, उस मुद्दे के ऊपर बात करना। मैं चाहूँगा आप इस मेरे को कमेंट करें, इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें, मुझे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ, घंटी जरूर बजाएं। पहले वीडियो देखें।
ये वीडियो जो आपने देखी, ये किसानों के खेतों की वीडियो है। किसी का बस नहीं चला जब ये वीडियो चली। वहाँ बैठे किसान के ऊपर क्या बीत रही होगी ये मैं और आप नहीं समझ सकते। आप ये देखिए कि ये पानी के साथ पत्थर इस तरीके से आ रहे हैं कि पूरी फसल जो है वो एक किसान की खराब हो गई है। बात करें तो ये फसल टमाटर की है और टमाटर के लिए सोलन जिला का एक अपना नाम है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जिस समय ये आपदा आई है उस समय टमाटर का जो रेट है पर किलो लगभग सौ से डेढ़ सौ रुपए के बीच में रेट है। मान के चलें कि लगभग 2000 से 3000, 3500 तक भी टमाटर की एक क्रेट गई। अगर उस बीच में किसान को ये हो जाए, ये आपदा आ गई, तो वो सोचो वो किसान कितना परेशान हुआ होगा।
कितना वो मन उसका, मैं शब्द नहीं है मेरे पास कि मैं उसके दर्द को बयां कर सकूं। बात करें एक जो किसान है, मैं बात करूं इस पर्टिकुलर एरिया की जहां की ये वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं। इस एरिया में क्या है कि कई नेपाली मूल के लोग हैं जो काफ़ी वर्षों से वहाँ पे खेती बाड़ी कर रहे हैं और एक ठेका सिस्टम होता है, उस ठेके सिस्टम से वह उन खेतों में काम करते हैं। उस जो वो खेत आपको इस वीडियो में दिखा है, उस खेत का उस किसान को लगभग पचास हजार से ऊपर एक ठेका, एक अमाउंट फिक्स है साल का, वो उसे उस ज़मीन के ओनर को देना है। अब आप देखिए कि वो फसल जो उसने लगाई है, उस फसल की तैयारी लगभग वो फरवरी महीने से शुरू करता है। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त आने वाला है। अगस्त तक जो है वो फसल लगभग उसकी चलती है, लेकिन उससे बड़ा कौन है, उसने उस फसल को बर्बाद कर दिया। लेकिन वो बेचारा जाएगा कहाँ? हमारे यहाँ स्थानीय कई किसान हैं, उन्होंने भी खेत ठेके पे ले रखे हैं, वो जाएंगे कहाँ? उन लोगों के दर्द को समझना एक बहुत कठिन काम है। एक वीडियो और मैं आपको दिखाऊंगा, आप इसे देखिए।
जाओ जाओ आंटी, नीचे नीचे को जाओ, नीचे को। चला हुआ है लाइव चला हुआ है।
देखा आपने कि एक सपनों का आशियाँ न जाने किस किस के खून पसीने की कमाई एकदम से ताश के पत्तों की तरह ढह गई। इस चीज में किसी का जोर नहीं है। हमारे एक मित्र हैं, उन्होंने बहुत हार्ड वर्क करके बैंक से लोन लेके एक सपना अपना पूरा किया। एक छोटा सा सपना था उसका कि एक छोटा सा उसका घर हो, बहुत अच्छा गार्डन हो घर के आसपास और ग्रीनरी हो, बहुत अच्छा घर उसने बनाया था। लेकिन लगभग डेढ़ साल वह उस घर में रह पाया। इस बारिश ने उसका वो घर भी छीन लिया। अब हम मुद्दे की बात करेंगे। मुद्दे की बात यह है कि अब आप इस पर्टिकुलर एक लेटर है, इस लेटर को देखिए, इसको समझेंगे कि वीडियो का मकसद क्या था। नुकसान है, नुकसान को हम नहीं रोक सकते। क्यों? वो प्रकृति है, वो भगवान ने बनाया है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। वो प्रकृति है, हम सिर्फ उसको क्या है, उसको बचा सकते हैं या उसको बर्बाद कर सकते हैं। नदी नालों में घर बनाए, ठीक है, आना है, नाले ने आना है, पानी ने आना है। पानी अपने साथ कभी पटवारी को लेके नहीं आता, ना वो कभी जरेब घुमाता है, ना वो कभी फित्था घुमाता है, वो कुछ नहीं घुमाता। वो जहां से जाएगा वो वहां से जाएगा ही जाएगा। इसलिए मेरी तो ये कोशिश है कि कभी नदी नालों में घर मत बनाएं। चलिए मुद्दे की बात पे आते हैं। आप इस लेटर को देखिए। आपने इस लेटर को देखा? किस बुद्धिजीवी ने यह लेटर बनाया होगा? आप एक बड़ी छोटी सी बात है, जो हिमाचल के लोग हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र के लोग हैं, वो मेरी इस बात को जरा बड़े गौर से सुनिएगा। इसमें लिखा है कि ये जो मुआवजा है ये बीघा के हिसाब से, और बड़ा छोटा सा मेरी जो नॉलेज है, हिमाचल में बहुत कम ऐसे किसान हैं जिनके पास खेती के योग्य भूमि बीघा में है।
किसी के पास चार बीघे का, चार बिस्वे का खेत है, किसी के पास आठ बिस्वे का खेत है, दस बिस्वे का खेत है, पंद्रह बिस्वे का खेत है। बहुत कम ऐसे किसान हैं, बहुत कम ऐसे हिमाचली है जिसके पास एक पर्टिकुलर बीघा का खेत है। अब बात करें मुआवजे की, तो मुआवजे की आप रकम पे जाइए, क्या आप सहमत हैं कि जो एक सरकार ने मापदंड तय किया है वो मापदंड, वो मुआवजा मेरे हिसाब से किसी जिम्मेदार को नहीं मिल सकता, किसी भी किसान को नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि बीघा में बहुत कम किसान हैं जो अपने खेतों में सब्जियों को उगाते हैं या फसलों को उगाते हैं। बड़े गौर से सुनिएगा, ये बहुत इंटरेस्टेड एक विषय है। मैं चाहूंगा कि प्रदेश सरकार सुखविंदर सिंह सुक्खू से भी मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि यह जो पुरानी एक जो परंपरा चली आई है, न जाने किस व्यक्ति ने ये जो चीज़ बनाई है, उस चीज़ को आप दोबारा से डिफाइन कीजिए, उस चीज को आप दोबारा से बनाइए, उन पैरामीटर्स को आप बदल के बनाइए। क्यों? हिमाचल के किसान बिस्वे में खेती करते हैं, बीघा में खेती नहीं करते। हमारे किसानों के पास चार बिस्वे, पांच बिस्वे, आठ बिस्वे, दस बिस्वे ये जगह होती है और इकट्ठी फिर भी नहीं होती है। अलग अलग टुकड़ों में वो खेत जो है वो एक किसान के लगे हैं और उन खेतों में वह उस फसलों को लगाता है। तो मेरा आपसे, मेरी प्रदेश की सरकार से यही आग्रह है कि आप इस जो ये आपने एक पैमाना एक जो निर्धारित किया है, इस पे दोबारा काम करें। नरेंद्र मोदी जी से भी मेरी यही प्रार्थना है, हाथ जोड़कर एक विनम्र निवेदन है कि मत दो, नहीं चाहिए, दो हजार नहीं चाहिए। एक बीघे का दो हजार दे रहे हैं, जबकि उस एक बीघे में दो हजार में मेरे हिसाब से एक दवाई भी नहीं पूरी होगी, उसमें एक दिन की दिहाड़ी भी पूरी नहीं होगी। तो मेरा तो यह मानना है कि इस पैरामीटर को चेंज करना चाहिए। मत दो, नहीं चाहिए, मत दो।
उस 2000 देने के लिए जो फॉर्मेलिटी आपने क्रिएट की है, वो भी एक किसान नहीं कर पाएगा। जो जरूरतमंद है उस तक वो पैसा नहीं पहुंचेगा। भवनों का भी क्या दे रहे हैं, एक लाख, और बड़ी पीठ थपथपा रहे हैं कि यह बहुत हमने बढ़ा दिया है। चलो कोई बात नहीं, जिसका भवन गया है उसके लिए तो वो भी बहुत है, लेकिन उसको चेंज करने के लिए मैं ना बोलूंगा, वो सही है, लेकिन जो एक आपने किसान के साथ जो मजाक किया है, आप उस मजाक को मत कीजिए, उसको बंद कर दीजिए, उसके पैरामीटर्स को चेंज कर दीजिए, नहीं तो वो पैसा उनको मिलेगा जो उसको डिजर्व नहीं करते हैं, और जो डिजर्व करते हैं उनको वो पैसा नहीं मिलेगा। तो मेरी तो आज्ञा, मेरी तो विनम्र निवेदन है प्रदेश सरकार से, केंद्र की सरकार से कि कृपया ऐसे मापदंडों को दोबारा से तय कीजिए। पहाड़ी राज्य है हिमाचल, पहाड़ी राज्य हमारा उत्तराखंड है। हमारे राज्यों में बीघा में जमीन ही नहीं होती है और खेती योग्य तो वैसे भी बहुत कम होती है। तो कृपया इन पैरामीटर्स को चेंज करें। और साथ में सभी इस वीडियो को देखने वाले भाइयों से मेरा, भाइयों और बहनों से मेरा निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हम ऐसे ऐसे विषय लेके आपके बीच में आए। कमेंट जरूर करिएगा, मुझे बताइएगा कि कैसी वीडियो लगी, क्या इस वीडियो में कमी थी, कमेंट जरूर कीजिएगा, तभी मुझे पता लगेगा कि मैंने क्या गलत कहा, क्या सही कहा। और अगर मेरे साथ हैं तो आप ज़रूर इस पे कमेंट करके अपनी राय रखिएगा। तब तक नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, जय श्री राम, फिर मिलते हैं।